नमस्कार, शुरुवाट्टी ने चुरुपेथी में, आज आपका एक बार फिर से स्वाकत है, आज हम आपको बताएंगे कि सिर्के का इस्तेमाल कितना फाइदे मंद है, जी हाँ, उसके फाइदे, अगर आप जानेंगे तो चौक जाएंगे, शायद बहुत कम लोगों को माल है, कि सिर्का ओशिधी में भी काम आता है, और ये अक्सर घरों में इस्तिमाल किया जाता है, स्वास्त के लिए हास्ते सफेद सिर्का और सेव के रस से बना सिर्का बहुती फाइदे मंद होता है, और सिर्के का इस्तेमाल रूप निखारने में, छुट-छुटी बिमारियो में बहुत ही कामका है और बहुत ही फायदेमंद है यह बहुतरिन कंडिशनर हो सकता है जी हां सिर्के का इस्तेमाल आप कंडिशनर के रूप में कर सकते हैं एक कप पानी में आदा चम्मस सिर्का डिलाए और बालों से मसाज कीजिएगा, आप जब बालों के अंदर मसाज करेंगे उस सिर्के से तो आपके बाल खिल उठेंगे और उनमें एक नई चमक पैदा हो जाएगी हिच्की की शिकायत अगर किसी को है, तो एक चमत सिर्का ले लीजिएगा कुछ समय में आपकी हिच्छी बंद हो जाएगी और गले में अगर किसी को बहुत जादा खराश है तो एक कप गरम पानी में एक चम्मसेव के रसका सिर्का मिला ले और उसे गौरगिल करें आपके गले की खराश दूर हो जाएगी मास्पेशियों में तकलीफ है अगर आपको मास्पेशियों में अगर तकलीफ है आपको और सांस लेने में प्राबलम हो रही है दर्द की शिकायत है तो सिर्के के इस्तमाल से आप मास्पेशियों के दर्द सिराहत पा सकते हैं इससे मसाज करना फाइदे मंद होता है और अगर मोटापा आप मोटापे से परिशान हैं तो चिकत्सिक की सलहा लेकर रोजाना एक निश्चित मात्रा में सिर्के का सेवन कर सकते हैं आप देखेंगे कि कुछ ही दिनों में आपको इसमें फर्क दिखने लएगा आपको लगने लगेगा कि आप भजन में कम होते चले जा रहे हैं तो बस बैदो यही कहूंगा कि अगर आपको अच्छा लगता है कि आप मोटे ना दिखें तो आप शिर्के का इस्तेमाल कर सकते ह एगर आप अपने बालों को खूब सुरत बनाना चाहते हैं, चमकाना चाहते हैं तो आप इसको कंडिशनर के रूपय भी इस्तवाल कर सकते हैं, पस हम तो यहीं कहेंगे कि अच्छे जानकारी लीजियेगा, खुश रहिएगा, मस रहिएगा, स्वस्त रहिएगा, और अपने अपने धर्म का पालन करते रहेगा, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you very much.